हाथरस कांड में फर्जी बाड़ा शुरू अखिलेश श्यादव को मिली खबर तो लगा दी सरकार की लंका क्या बाबा को बचाने का हो रहा प्रयास बाबा को अब तक गिरफतार नहीं कर पाई पुलिस लेकिन बेगुनाह लोगों पर कसा जा रहा शुकंजा पीडित पूर्वसियम अखिलेश श्यादव ने एक लंबा चोड़ा पोस्ट करके इससे मामले के कुछ ऐसे पहलूं को उजागर किया है जिने देखने के बाद आपका भी दिमाग ठनक जाएगा और आप सोच में पढ़ जाएंगे कि आखिर इस आधार पर जांच क्यों नहीं की ज मामले में जहां सरकार का दावा है कि जाच की जा रही है तो वहीं कई बेगुनाहन लोगों को भी अरेस्ट किया जा रहा है और इन में से एक पिडित ने जब अपने पिता की गिरफतारी और फरजी तरह से फसाने के मामले में अखिलेश श्यादव से शिकायत की और मदद क की मांग की तो सब हैरान रह गए पहले बात करते हैं कि अखिलेश श्यादव ने क्या कहा और फिर बताएंगे कि पिडित कौन है जिसके पिता को गिरफतार किया गया है अगर ऐसा हुआ तो इसका मतलब ये निकलेगा कि इस तरह के आयोजन में होई शासनिक प्रशासनिक व दोराई जाती रहेंगी शासन प्रशासन किसी खास मंसा से व्यर्थ में ऐसे लोगों को गिरफतार कर रहा है जो मूल आयोजन इस्थल से दूर थे और गिरफतारी के बाद उनको ही दोशी ठहराए जाने की तैयारी कर रहा है ये गिरफतारियां स्वय में एक शडियंत रहें इन गिरफतारियों की तुरंत नियाएक जाच हो जिससे उतर प्रदेश की भादपास सरकार का खेल जनता के साम निलाया जा सके अगर भादपास सरकार ये कहती है कि ऐसे आयोजन से उसका कोई लेना देना नहीं था तो फिर भादपास सरकार को सक्ता में रहने का कोई हक नह इस आधार पर इसका मतलब तो ये निकलता है कि ऐसे लोगों से भाजपास शरकार का कोई सरुकार नहीं है जबकि सबसे पहले सरकार का ध्यान ऐसे लोगों की तरफी जाना चाहिए निंदनी हैं। जबकि आयोजन इस थल से दो किलो मीटर दूर उनकी जोटी वाहनों को पारकिंग में लगवाने के लिए जबर दस्ती लगाई गई थी। अखिलेश श्यादब से मदद की मांग के थी। जिसके बाद अखिलेश श्यादब ने पोस्ट किया और इस अपोस्ट ने सियासी भूचाल ला दिया है। उतर प्रदेश में हातरस की जो गटना सामने आई उसके बाद से लगातार सियासत चरम पर है और विरोधी दलों की तरफ से सरकार की मंचा पर सवाल उठाए जा रहे हैं। विरोधी दलों का कहिना है कि सरकार आरूपी बाबा को बचाने में लगी है लेकिन आरूपी बाबा को गिरफतार किया जाना चाहिए और उसके खलाप सक्त एक्शन होना चाहिए।